Hello everyone, welcome to the channel. आज चैनल का टैग देख के ही तो पता चल गया है कि आज किसके बारे में हम बात करेंगे। आज हम एक डीसी पावर सप्लाई के बारे में बात करेंगे, देखेंगे इसका फीचर और ये कैसे काम करते हैं। अगर कोई बंदा इसे परचेस करना चाहते हैं तो फिर परचेस कर सकते हो, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। देखने में अच्छा है लेकिन मिनी है। मैंने सोचा था <laughs> थोड़ा बड़ा होगा, लेकिन जब मेरे पास आया ये तब देखा मैंने थोड़ा सा छोटा है, ठीक है, लेकिन काम ठीक से कर रहा है। मैंने देख लिया पहले, मैंने सोचा आप लोगों को भी दिखा दूं। देख सकते हो आप, बहुत ही अच्छा है। तो इसके साथ फ्रेंड एक मैंने लगा के रखा है, ये एक प्रोब आता है जो नेगेटिव में मैंने नेगेटिव को लगाया और पॉजिटिव में पॉजिटिव को, ठीक है। और ये जो प्रोब है ये ये बॉडी अर्थिंग के साथ आता है। इसमें एक रिबन होता है जो यहाँ पर लगा के आप हैंड रिस्ट पे लगा सकते हो, ठीक है। तो मैं दिखाता हूँ। और फ्रेंड और एक बात मैं सजेस्ट करूँगा कि इसके साथ जो पावर केबल आता है, एसी पावर केबल जो आता है, ये पावर केबल आप चाहे तो अवॉइड कर सकते हो। ये यहाँ पर जो बॉडी अर्थिंग दिया है ये मिसिंग है, ठीक है, क्योंकि ये चाइना प्रोडक्ट है इसलिए। तो मैं ये केबल यूज़ नहीं करूँगा, इसे मैं रख देता हूँ। मैं मेरा एक खुद का केबल है जो अच्छा केबल है, वो मैं यूज़ करूँगा। और मैं चाहता हूँ कि आप भी एक अच्छा सा केबल परचेस कर ले जो मॉनिटर के साथ जो आता है वो ओरिजिनल केबल, वो महंगा वाला, दुकान में जो हंड्रेड से ऊपर प्राइस है वैसा टाइप का एक केबल यूज़ करना है इसके साथ, ठीक है। तो इसका पावर ऑन करते हैं, स्विच दे दिया और आप देखो फ्रेंड, मैं यहाँ पर जब स्विच दबाऊंगा आप देख सकते हो ये इसका जो एलईडी दिया है सामने बहुत ही अच्छा है, डिस्प्ले जो व्यू है। और ये है वोल्टेज, ये वोल्टेज ये ज़्यादा कम कर सकते हो। और ये है एम्पेयर, और यहाँ पर कुछ है क्रॉसर है और फाइन है, ठीक है। और ये फ्रेंड मैं बता दूँ, ये जो डीसी पावर सप्लाई है ये यहाँ पर लिखा है क्लियरली, आप देख सकते हो D S P D P sorry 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 friend D P S three zero one zero U, मतलब ये थर्टी वोल्ट टेन एम्पेयर का है, ठीक है, डीसी पावर सप्लाई। और ये है WANPTEK का, ठीक है। ये अच्छा है, मैंने देखा। और इसका जो फंक्शन है मैं थोड़ा सा आपको बता दूं ताकि आप लोगों को फ़ायदा होगा, जिसको पता नहीं उसे तो फ़ायदा होगा। देख सकते हो फ्रेंड आप, यहाँ पर जो है ये सीबी है, सीबी का लाइट इंडिकेट कर रहा है, लाइट थोड़ा सा दिख नहीं रहा है आपको, अब तो दिख रहा है ना। और इसके बाद सीसी है जो मैं बताता हूँ। सीबी मतलब कांस्टेंट वोल्टेज, ठीक है, और सीसी मतलब कांस्टेंट करंट, ठीक है। और यहाँ पर एक एक्स्ट्रा फीचर्स है जो क्विक चार्ज का है, U S B three point zero दिया है, जो बहुत ही फास्ट फ़ोन को चार्ज कर देगा आपका मोबाइल को। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड, यहाँ पर एक स्विच दिया है, ठीक है। ये है सीसी का और ये है ओसीपी का। ओसीपी का मतलब होता है ओवर करंट प्रोटेक्शन। अगर स्विच आप ओसीपी पे रखेंगे तो मान लीजिए आप कोई लैपटॉप आया है आपके पास, डेड लैपटॉप, वो शॉर्ट है, तो आप जब भी ये दोनों रिबन को एक साथ लगाएंगे तब एक बीप मिलेगा आपको। थोड़ा सा मैं दे दूँ, वोल्टेज बाईस वोल्ट पे रखता हूँ। देखा फ्रेंड, जब भी आप टच करेंगे तब भी देखिएगा एक बीप होगा। आपको मैं ठीक से दिखा दूँ, दिख नहीं रहा है शायद, देख सकते हो। ये जब भी मैंने ये दोनों को टच करूँगा तब भी एक बीप हो आएगा, ठीक है, और लाइट भी जलेगा, ठीक है। एक सेकेंड, अब देखो, अब आपको पता चलेगा, ठीक है। तो देख सकते हो फ्रेंड, जब भी मैं ये दोनों को टच करूँगा फ्लैशिंग हो रहा है, पर यहाँ पर दिखा रहा है ओवर करंट प्रोटेक्शन जो है वो ऑन हो रहा है, दिखा रहा है, ठीक है, ठीक है, ओसीपी दिखा रहा है। तो ये बहुत ही अच्छा है। और मैं इसका वोल्टेज भी थोड़ा सा दिखा दूँ, बने रहिए मेरे साथ, ये कितना वोल्टेज ठीक ठाक देता है कि नहीं। मैं इसका एक प्रॉप को, इसका नेगेटिव प्रॉप को नेगेटिव में लगा देता हूँ और, और एक पॉजिटिव प्रॉप को पॉजिटिव में लगा देता हूँ, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर डिस्प्ले में जो दिख रहा है वो twenty point thirty four volt और यहाँ पर twenty point thirty eight volt दिखा रहा है, ठीक है। ये four five six seven eight four volt ज़्यादा दिखा रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा कम कर दूँ तब ये दिखा रहा है सिक्सटीन पॉइंट थर्टी और यहाँ पर सिक्सटीन पॉइंट थर्टी टू। मैं इसे पूरा कर देता हूँ twenty six, twenty six point five, ठीक है। दिख रहा है आपको? ये थोड़ा सा बढ़ाएंगे तो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। ये thirty one, thirty one point fifty five और थर्टी वन पॉइंट सिक्सटी वन आप देख सकते हो। अच्छा है, ये बहुत ही अच्छा पावर सप्लाई है, आप चाहो तो परचेस कर सकते हो। और इसका बजट भी ज़्यादा नहीं है, साढ़े पाँच हज़ार के अंदर मिल जाएगा आपको। ये बहुत ही अच्छा है। और ये S M P S based power supply है जो, और एक होता है जो ट्रांस ट्रांसफार्मर बेस होता है, वो नहीं है। इसका एक फ़ायदा है, इस पावर सप्लाई को आप इन्वर्टर में भी चला सकते हो, ठीक है, इसका फ़ायदा है। और ट्रांसफार्मर बेस जो होता है वो इन्वर्टर में नहीं चलता है, आप देख सकते हो, बहुत ही अच्छा है। और यहाँ पर चार्ज भी होता है बहुत अच्छे से, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ।
जो कितना अच्छे से फ़ोन को चार्ज करता है, ठीक है। लेकिन फ्रेंड मेरे पास तो एक फ़ोन भी नहीं है, मैं वीडियो कर रहा हूँ तो मैं दिखा देता हूँ। फिर भी कोई भी आप यूएसबी केबल को आप ऐसे यहाँ पर इंसर्ट करके कोई भी फ़ोन को आप चार्ज दे सकते हो, ठीक है। लेकिन फ्रेंड मेरे पास तो अभी कोई फ़ोन नहीं है चार्ज देने वाला, लेकिन होता है, मैंने देखा है प्रॉपर्ली होता है और बहुत ही फास्ट चार्जिंग है, ठीक है। फास्ट आपको ये फ़ोन चार्ज हो जाएगा। तो देख सकते हो, फिर से एक बार देख लीजिए। और ये ऑन ऑफ जो स्विच है वो पुश स्विच दिया है यहाँ पर। और फिर मैं एक बात कहना चाहता हूँ, आपको अगर इस वीडियो देख के थोड़ा सा भी फ़ायदा हुआ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और ऐसे लेटेस्ट लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहेगा। जो भी वीडियो आएगा मैं डालता रहूँगा, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।